हे गाईज इसमी धीरू मौन चेको गाईज आज हम बात करने वाले इंडियन टीवी सीरियल्स के बारे में देखो ऐर कुछी चीजों के साथ एक रिश्ता होता है जैसे कच्छे का बनियान के साथ टंकी का पानी के साथ टीवी का रिमोट के साथ और मम्मी की चपबतात diff खी समझें टीवी सीरियल्स का भी कुछ चीजों के साथ रिष्टा है जैसे थपड के साथ भाई जब भी किसी टीवी शो में सस्पेंज या फिर नई कहानी डालनी होती है तो वहां की शुरुबात जादा तर एक थपड से होती है देखो कुछ शोज में ऐसा होता है कि हफते या दो हफत में एक एपिसोड में किसी के थपड पड़ता है लेकिन कुछ रोज ही ऐसे हैं जिनके अंदर हर एपिसोड में बिना थपड के तो बात ही नहीं होती है लोगों को गाड़ी में से उतार के थपड एक और थपड शादिने थपड वैयत पड़ फाइटी में थपड खर पर द दूसरा, ओवर ड्रमेटिक स्थाउंड इफेक्ट्स मुझे इनके यह फडजी इफेक्ट्स देखने के लिए बेल्डिंग माला चसमा चीए वह, नहीं तो मेरी आखे खराब हो जाएंगी इसी जो ओवर ड्रमेटिक बाली प्रथा है ना, यह इनो ने शुरू गीती एकता कपूर को ओवर ड्रमेटिक साउंड इफेक्ट्स उनके उतना ही मज़ा आता जितना ठर की लोगों को गंधी बात के एपिसोड्स देख के आता है तुमने देखें गंधी बात के एपिसोड्स अला देखो नाम सुनते ही ऐसा लगता है कि जैसे बच्चो का शो की गंधी बात बच्चो यह गंधी बात यह तुम्हें नहीं करनी है बहुत सारी और भी कॉमन चीज़े होती है इंडियन टीवी सोस में जैसे कि इनलॉजिकल चीज़े ओवर एक्टिंग घट्रिया स्क्रेप्ट मेरे कच्छे में कमेंट नहीं करना कि साले तीन वीडियो में इपी कच्छा बैंच चुका है तो आज हम कुछ ऐसी सीरिल्स की वीडियो देखेंगे जो कि इनलॉजिकल और फणी है तो चलो गाइस पर शुरू करते हैं मुह से खून की उल्टी उगलने के लिए तयार हो जाओ कि अधिया देरी छोड़ चला एक होती है एक्टिंग विराथियो ओवर एक्टिंग विराथियो ओवर एक्टिंग इंटु फाउजिंग वह है यह मतलब इसकी सासुमा ने ऐसे टच किया हलका सा इतने में भाईया इसने इतनी कती पकड़ लिए कि पूरे ब्रमाण के दस च चक्करमार का जाएगी ऐसा हलका सा थप्ड़ खाने के बाद यह घूम घूम के घूम घूम के पड़े के पास है कि खुड का अगला पुदी घूट लेती है सिब्लिंग्स में लडाई नहीं होती जैसे इसी ओवर एक्टिंग करके दूसरे को पिटवा देता और अंदर ते खुश हो जाता है वही बच्चे ही अब बड़े हो चुक्या है गर्मी जादा इग्नूर गाना मेरी टी-शिर्ट उनको प्दीश कहिए कि अपना चॉपल लेंड ना करवाए क्रेश हो सकता है जबेगा और एक बार को चॉपल हबा में उतार वहां प्रेश जाता तो मैं यहां लेकिन लेंड हुने के तुरन्त बाद ज्यादक मुझे लगता है कि अगर चॉपर लैंड हो रहा है तो उसका जी इंजन वनचेन उस होते ही मोहित मोहित काई चला रो भया हैली कॉट्टर भटा है मोहित के तो चित्रड़े भी हाथ नि लगने वाले हैं चाइना का दलाल अमें आव डारा सला हाथ से या के साथ कुम्पु कराटे खेल लायो यह तुम्हारा चौपर सीथे चाइना से लेंड कर रहे हैं इदर कुम्पु कराटे सीखायो प्रो भाई अलने लगी निकल गारी आख के अंदर से काइस तिल्ली चलाने के बाद एकर थोड़ी सी ज्यादा चल जाती है उंगली पेटा चल जाती है तो हमारा हाथ जल जाता है लेकिन भाईया इनका तो भीच आख के अंदर खड़े होका भरत मिलाब चला है यह दोनों आइरन मेन के फूपा फूपी है इने थोड़ी बहुत आख से कोई फरक नी पड़ता मतलब गाईश चौपर के चितड़ होगा है लेकिन फिर भी हमारे मोहित भाईया एकदम चीते है यह खरोच नियाई कहीं धुए की सियाही तक नहीं लगी है सरीर पे एकदम ऐसे निकल क जांगी जई ए इनसान-इनसान जणवर-जणवर के बीच मनहीं है इंसान और जानवर के बीच में है नीयो ग यह घ्या का जो सेन वह एकदम ही अलग है इस शो में गोरिला है जो कि जू से निकल के ठपकी के घर पे आ जाता है कैसे आ जाता है ये तो मुझे भी निकल के ठपकी के घर पे आ जाता है तो यार ये जू से भागा हुआ गोरिला सीधे ठपकी के घर पे आ जाता है और आते ही धपकी के पती चाहपड चाड़ देता है जिसे खाकर पती एकदम जमीन पर चांके गिर जाता है बात इधरी खतम नी हो जाती है थपकी का पती उठता और सीधे गन निकालता और गोरिला पर तान देता है फाई रात का टाइम और इस बंदे के बाएं मतलब साला ये गन लेके सोता है सही है वाई सही है अम्रीका का दडाल बह लेकिन ये बंदा मानने के लिए तयान नियों था रिया इस रोकने के चक्कर में बंदूख सीधे गोरिला के आगे फैक देते हैं अमरीका का दलाल मैं आप पूरे समस्त देशवातियों से निवेदन करना चाहता हूं कि मेरे भारत देश को बचा लो जो मेरा भारत देश बिल्कुल बरबादी के कगार पर भया गोरिला उस गन को उठा लेता है फिर इसी के साथ थपकी एक आइडिया के साथ आती है कि यह त नरें तम अपनी परहिए बाग दो तो अपनी घंड नीचे रहताँ यह देखके गोंरा भी अपनी ह्रीक देता है पर थपकी नशे का इंजक्शन उठाती है जो की जानवरों के लगता है सबतार ने लगा लेता है और आ νवरी लेन गेला लेता है और तोनों एकदम पे अहो गाइस तुम्हें गोपी बहु याद है येस वही गोपी बहु जो एकदम गाय से भी भोली थी प्यार गड़ टीवी सीरियल्स की बात चले और ये क्लिप ना आए तो थोड़ा सा वह जाएगा अनफेर हो जाएगा नाइस तुम लोग सोच रहो होगे एक इतनी डाम है में ये लेपटप पानी में दो दिया निकने रैसा बिल्कूल भी नहीं है गोपी बहु उस चाइम पर हमसे बहुत ज्यादा टाइम्स आहेट थी जब वाटरप्रूफ मुबाइल तक नहीं आयते तब गोपी बहु के पास वाटरप्रूफ लेपटॉप था और तुम यह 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 गोपी बहु बहुत डाम है कमार था गोपी बहु इसा प्रूजी नहीं लगी पहले इसने बरतंद होने वाले सावन से लेपटॉप को दोया उसके बाद कपड़े धोने वाली रस्ची के उपर ले जाकर उसे टां हो चुगा लेकिन उनके हस्वेंट यह वात मानने के लिए तयान नहीं है तुम्हें मेरी जराबी फिक नहीं मेरी ग्रीन टी ब्लैक टी मेरे कपड़े मेरा खाना पीना बंगर आप नहीं तमाशा उर्लतो अब मुझे मेरी ग्रीन टी ते ना दे लेकिन उठके चार गाली ज खाम गोजिच की जा रही है लेकिन गाइस बात इधर ही खतम नहीं हो जाती है जब इतना कहने पे भी गोपीव नहीं उठती है तो उनके पती दे उनके फेकर भूसे मन बशू कर लेते हैं अगेस वाट इसके बाद क्या होता है गोपीव उठ जाती है अगेस बाद बस गाइस इस दाला आज आज के लिए इस जादा नहीं बस बहुत हो चुका अभी इन में चाओंगा राम से सुँगा गड़ी का सेल निकाल दिया मैंने क्योंकि तुम टाइम लगा बता तो इतना टाइम लगता व्याव वीडियो शूट करने ता भाई आपी की डायम लग जाता है वो सबढ़ अलग चीजा हूए उस पर गहर मत दिया करो वीडियो अच्छा लगा तो तुम्हे अभी लाइक करना है और चैनल सब्सक्राइब करना कमेंट करके बताना वीडियो कह सा लगा कौन सा पाइट तुम yum customers लगा और दोस्तों के साथ शेयर करो अपने आंटियों के साथ भी WhatsApp पे जो तुम्हें जबर दस्ती सीरियल माला नहीं जब अब गलत हुए तो सैंस ही नी बना इस बात का कुछ मतलब उन लोगों के साथ वुटियों शेर करो जो आज भी ये सीरियल्स देखते हैं बाकी छोड़ो भाई टाडा टेक करो जिसके साथ मन करो उसके साथ शेर करो कर देना गार्ड वाट्सप पे घर देना काई मीरी तो